Amdavadtak में आपका स्वागत है। ग्रहों के साथ तर्कों की बात। हम हमेशा इस शो में आपकी कुछ समस्याओं को लेकर एस्ट्रोलॉजिकल चर्चाएं करते हैं। तो चलिए आज हम हमारे astrologer bhavesh n pattni जी से कुछ और बातें करते हैं। भावेश जी, कुछ लोग जो है वो खुद पूजा करते हैं, कुछ लोग जो है वो किसी और से पूजा करवाते हैं, तो इन दोनों चीज़ों में कुछ फ़र्क होता है।
हाँ, हाँ।
और जैसे कि हम कुछ ना कुछ मंत्र जाप करते हैं, तो कुछ लोग जो है वो मन ही मन में मंत्रोच्चार करते हैं, कुछ लोग, अ, अ, बड़ी आवाज़ में, ऊंची आवाज़ में मंत्र जाप करते हैं, तो इसमें ज़्यादा फलदायी क्या रहता है या ऐसा कुछ भी होता है?
ओके, हम जो जप करते हैं उस जप के तीन प्रकार होते हैं। सबसे पहला प्रकार है उसे मानस जप कहते हैं, यानी हम मन ही मन में जप करते हैं और किसी और को पता नहीं चलता कि हम कौन सा मंत्र बोल रहे हैं या कौन सा जप कर रहे हैं। दूसरा जो प्रकार होता है उसे उपांशु जप कहते हैं, जिसमें हम अपने होंठ हिलाकर मंत्र बोल रहे होते हैं, लेकिन वो दूर बैठे किसी व्यक्ति को सुनाई ना भी दे, ऐसा हो सकता है। मन ही मन में आप जब मंत्र करते हैं तब तो किसी के जानने का सवाल ही नहीं है। उपांशु जप करते हैं हम, जैसे कि मैं अभी एक मंत्र बोल रहा हूँ, तो आपको सिर्फ ध्वनि सुनाई देगी कुछ स्वरों की। मैंने बोला ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अब जो तीसरा तरीका है, अ, जो उपांशु जप से भी हटकर है, that is आप वैखरी बोलते हैं। वैखरी यानी बिखेर देना, ओके। उपांशु यानी होठों के ऊपर से जो बोला जाता है, सिर्फ होंठ हिलाकर। लेकिन वैखरी मंत्र यानी, अ, वैखरी बानी जिसे कहते हैं, तो वैखरी का मतलब है बिखेरना, तो उसमें हम अलाउड बोलेंगे ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। तो इसका एक अलग इम्पैक्ट होता है। अब तीनों में सबसे ज़्यादा इम्पैक्टफुल क्या है ये अगर जानना है तो आपको ऐसा एहसास ज़रूर हो सकता है कि जो ज़्यादा वज़न देकर बोला गया है वो ज़्यादा इम्पैक्टफुल है, है ना। जैसे कि मैंने अभी जो वैखरी में मंत्र बोला वो ज़्यादा इम्पैक्टफुल होना चाहिए, जो सबको इस कमरे में बैठे हुए सभी को सुनाई दे। लेकिन ये बात सच नहीं है। दरअसल मानस जप जो होता है उसका परिणाम सबसे ज़्यादा मिलता है, उसका इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि मानस जप आप मन ही मन में करते हैं, आपका पूरा कंसंट्रेशन उसमें होता है। आपने आंखें खुली रखी हो तो आपका ध्यान डिस्ट्रैक्ट होगा, इसलिए मानस जप आंखें बंद करके करना चाहिए और आपका पूरा ध्यान उस मंत्र के प्रति केंद्रित होगा, इसलिए मानस जप सबसे ज़्यादा अच्छा परिणाम देता है। बहुत सारे साधु, मैं ऐसे साधुओं से मिला हूँ कि जो मानस जप करते करते फिर एक बीज को पकड़ लेते हैं, जैसे ओम, ह्रीम, श्रीम, क्लीम, ये सारे बीज हैं। ये जो बीज होते हैं उन बीजों में से किसी एक बीज यानी कि सीड को उन्होंने साध लिया होता है और वो मानस जप से ही मुमकिन होता है, तब उसका पावर ही कुछ और बन जाता है। और वो जो सीड होता है उसकी ध्वनि आप उनके शरीर में से सुन सकते हैं। आपको ये इस बात का ताज्जुब हो सकता है, आपको ये सुनकर सरप्राइज हो सकता है, लेकिन मैं बिल्कुल ही एग्जाजरेट नहीं कर रहा हूँ। मैंने ऐसे साधुओं की करोड़ रज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड पे कान रखकर सुना है कि उनके अंदर एक ध्वनि जा रही है और वो ध्वनि ऐसे ऊपर नीचे होती है, पूरे सूक्ष्म शरीर में से जैसे जा रही है। एंड इट साउंड्स लाइक, मान लीजिए कि उन्होंने अगर प्रणव यानी ओम का जो बीज है उसकी साधना की है और उसे हासिल किया है मानस जप के ज़रिए, तो इट साउंड्स लाइक इस तरह से वो उसका sine wave, sinusoidal wave create होता है। तो वो जो ध्वनि होती है जो हम भ्रामरी करते हैं तब भी कभी-कभी सुनते हैं, उसी प्रकार की ध्वनि उनके स्पाइनल कॉर्ड में आपको सुनाई दे सकती है। वो बहुत ही कठिन साधना है और आ, सारे लोग उसे अचीव नहीं कर पाते हैं। तो मानस जप सबसे ज़्यादा पावरफुल साबित हो सकता है। मानस जप करने से आप मंत्र साधना में जल्दी आगे बढ़ सकते हैं। दूसरा प्रकार है उपांशु जप। उपांशु जप जब आप करते हैं तो आपको उसकी ऊर्जा को थोड़ा बिखेरना पड़ता है। ओके, उपांशु जप यानी जैसा कि मैंने उदाहरण अभी दिया, अब दूसरा उदाहरण अगर मैं दूं तो ओम सहस्त्र शीर्षा सहस्त्राक्ष। तो ये जो मैंने बोला ओम सहस्त्र शीर्षा पुरुषः सहस्त्राक्ष, ये पुरुष सूक्तम है, ओके। तो हम जब उपांशु जप करते हैं, होठों से बोलते हैं, तो उस तरह की जो साधना होती है, उस तरह का जो मंत्र जाप होता है, उसका परिणाम हमें थोड़ा कम मिलता है, यानी हमें वो मंत्र ज़्यादा करने पड़ते हैं। मानस जप के जो मंत्र होते हैं उसकी संख्या कम भी हो तो भी वो जल्दी सिद्ध हो जाता है। उपांशु जप की संख्या थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए तो वो सिद्ध हो सकता है या तो वो परिणाम दे सकता है। और तीसरे प्रकार का जो जप है जो बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस किया जाता है इज़ वैखरी। वैखरी यानी कि आप ज़ोर से बोल के आप उस वातावरण को भी चेंज करने की कोशिश कर रहे हो। उसका प्रयोग कब करना चाहिए, वैखरी साधना कब करनी चाहिए? जब आपको उस वातावरण की ऊर्जा चेंज करनी हो। जैसे कि वास्तु पूजा है, तो वास्तु पूजा में आपके शरीर के अंदर के आंदोलनों को ठीक करना ही ज़रूरी नहीं है, लेकिन वातावरण में भी एक सकारात्मक ऊर्जा का आविर्भाव अगर आपको करवाना है तो आपको वास्तु पूजा में जो मंत्र बोले जाने चाहिए उन मंत्रों का वैखरी जाप करवाना चाहिए। और नॉर्मली ऐसा ही होता है, घर में जब वास्तु पूजा होती है तब उसका वैखरी जप ही होता है। फिर ऐसी जगह पर कि जहाँ पर बहुत सारे लोग इकट्ठा हुए हैं, वहाँ पर भी हमें वैखरी मंत्र साधना करनी चाहिए, क्योंकि उससे न सिर्फ हमें लाभ हो लेकिन सुनने वालों को भी लाभ हो। एक छोटी सी कहानी है। स्वामी रामभद्र सूरी जी ने बारहवीं शताब्दी में एक नाटक लिखा था जिसका नाम था प्रबुद्ध रोहियणे। उसमें एक चोर के बारे में बात है, एक थीफ के बारे में, कि जिसे ऐसा सिखाया गया है कि महावीर का प्रवचन कभी नहीं सुनना, ऐसा उनके पिता ने, उनके अंकल ने वगैरह ने सिखाया है। तो वो कहीं से गुजर रहे होते हैं चोरी करके और तभी महावीर का प्रवचन शुरू होता है। तो वो क्या करते हैं कि दोनों उंगलियों से अपने कान यूँ बंद कर देते हैं ताकि वो वाणी, अच्छी वाणी उनके कानों में ना पड़े। लेकिन वो प्रवचन नज़दीक में ही कहीं हो रहा होता है तो उन्हें काफ़ी ज़ोर से अपनी उंगलियां कानों में दबानी पड़ी। आगे वो गए तब उनके पैरों में कांटा चुभा। अब उनके लिए दुविधा ये हुई कि अगर कांटा निकालने जाएंगे तो वाणी कान में पड़ जाएगी तो क्या होगा। बुजुर्गों ने कहा है कि ऐसा नहीं करना चाहिए। तो कांटा निकालने के लिए उन्होंने एक कान से उंगली निकाली और कांटा पैर से निकाल दिया।
उतने ही, उतनी ही मोमेंट में, उतने ही क्षणों में उनके कानों में जो वाणी पड़ी उसकी वजह से उनके जीवन में एक सकारात्मक ऊर्जा का आविर्भाव हुआ, एक नए विचार का आविर्भाव हुआ और बाद में वो प्रबुद्ध हुए। प्रबुद्ध हुए यानी ज्ञान को प्राप्त हुए। प्रबुद्ध रोही अणेम का मैसेज यही है कि आपके कानों में ज्ञान का एक शब्द, भक्ति का एक शब्द भी पड़ जाए तो आपका जीवन परिवर्तन हो सकता है। दूसरा चावला जी, आपने ये पूछा कि आ, क्या किसी व्यक्ति को दूसरे लोगों से पूजा करवानी चाहिए, क्या हमें उसका फल मिलता है? हाँ, डेफिनेटली हमें उसका फल मिलता है। लेकिन एक सवाल मैं आपको पूछना चाहूँगा, दैट इज़ कि अगर आपका बेटा खाना खाए और आपका पेट भर जाए, ये हो सकता है क्या? नहीं ना। ठीक उसी तरह कोई और मंत्र जाप करता है आपके लिए तो आपको फायदा ज़रूर हो सकता है, लेकिन उसका फायदा आपको कम होगा क्योंकि आपको श्रुति का पुण्य मिलेगा, सुनने का पुण्य मिलेगा। अगर आप खुद जप करते हैं, खुद मेहनत करने के लिए रेडी हैं, तो आपको उसका ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अगर आप खुद नहीं करते हैं मंत्र जाप तो आपको कम फ़ायदा होगा। श्रुति का पुण्य, अच्छी बातें सुनने का पुण्य जो है वो तो है ही उसकी जगह पर, तो दूसरे लोगों से आप मंत्र जाप करवा सकते हैं। अगर आपके पास वक्त नहीं है, आपके पास समझ नहीं है सही उच्चारण की, तो भी आपको खुद मंत्र जाप नहीं करना चाहिए। देखिए, समय नहीं होगा तो आप एकाग्रता से मंत्र नहीं कर पाएंगे, और अगर समझ नहीं होगी उच्चारण की तो भी आपको उसका अच्छा फल नहीं मिलेगा। कभी-कभी बुरा फल मिल सकता है, क्योंकि उच्चारण में बहुत गहनता होती है। आप एक ही चीज़ को अगर ह्रस्व लगाते हैं और दीर्घ लगाते हैं तो उसमें फ़र्क होता है। ये सारे उच्चारण बहुत ही ट्रिकी होते हैं, इसलिए हम ये गलती ना करें तो अच्छा है। तब हम दूसरे लोगों से पूजा पाठ करवा सकते हैं, उसका अच्छा परिणाम हमें मिल सकता है। लेकिन जो पूजा पाठ करने वाला है उस व्यक्ति का कमीशन कटेगा कि नहीं, क्योंकि उन्होंने मंत्र बोला है। अब आप एनर्जी एक्सचेंज के ज़रिए पैसे देकर उस व्यक्ति को डेफिनेटली अपीज कर सकते हैं, थैंकफुल रह सकते हैं। उसके बावजूद आप खुद मंत्र करते हैं और शरीर में जो आंदोलन होता है वो तो ग्रेटर ही होता है। तो मंत्र जाप बहुत ही इंटरेस्टिंग है और मंत्र जाप किस तरह से करना चाहिए और दूसरे लोगों से मंत्र जाप करवाने से क्या फ़ायदा हो सकता है, ये हमने आज के एपिसोड में जाना। Thank you so very much for watching this episode. और Amdavadtak की यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए, Amdavadtak का फेसबुक पेज लाइक करिए। हम और भी बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें लेकर आपके सामने Amdavadtak पर आते रहेंगे। Thank you.
Amdavadtak.